हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम क्लास फिफ्थ का EVS का चैप्टर नंबर टू पढ़ेंगे, जिसका नाम है A snake charmer's story, यानी कि एक सांप पकड़ने वाले की कहानी। सांप पकड़ने वाला मतलब सपेरा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। A snake charmer's story, एक सांप पकड़ने वाले की कहानी। स्नेक चार्मर होता है सपेरा, सांप पकड़ने वाला। ठीक है, ये कह रहा है I am Aryanath, मैं आर्यनाथ हूँ। I can do something special, मैं कुछ बहुत ही स्पेशल काम कर सकता हूँ। Which I am sure none of you can do, जो कि तुम में से मुझे पक्का यकीन है कि तुम में से कोई नहीं कर सकता। Do you know what, क्या तुम जानते हो क्या? I can play been, मैं बीन बजा सकता हूँ। You must be surprised, आपको ये हैरानी होगी ये जानकर। Yes I can make snake dance by playing been, हाँ मैं बीन ब, मैं नाग को नचा सकता हूँ बीन बजाकर। I have learn this art from my family members, यह कला मैंने अपने परिवार के मेंबर से यानी कि अपने पापा या दादा से सीखी है। We people are known as known as Kalbelias. हमें ये कह रहा है कि हम जो लोग हैं हमको कालबेलियाज कहा जाता है। ठीक है, माय ग्रैंडफादर, मेरे दादाजी, Roshan Nath ji was famous among our peoples, मेरे दादाजी रोशन नाथ जी जो हम लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा फेमस हैं, प्रसिद्ध हैं। He could easily catch many poisonous snakes, वो बहुत आराम से जो बहुत जहरीले सांप होते हैं उनको भी पकड़ लेते हैं। He tells me many stories about his past, उन्होंने अपने टाइम की मुझे बहुत सारी कहानियाँ सुनाई हैं। Come listen to his story in his own words, आओ मैं आपको भी उनके टाइम की एक कहानी सुनाता हूँ। ठीक है, चलिए ये दादाजी, अब उसके दादाजी हैं वो अपनी कहानी सुना रहे हैं। ठीक है, from the time of many grandfather and great grandfather we have always been saperas. ये कह रहा है कि बहुत सारी पीढ़ियों से मेरे दादा परदादा वो सब क्या करते थे, सपेरे थे, सांप पकड़ने का काम करते थे। Snake have been an important part of our life, नाग जो हैं, सांप जो हैं, वो हमारे लाइफ का, हमारे जीवन का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा थी। We use to move from village to village carrying our snakes in bamboo basket. हम क्या करते थे कि जो बैम्बू की बास्केट होती है, देखो ये है बैम्बू की बास्केट, ऐसी होती है, ये देखो इसमें दिखा रखी है, जो बैम्बू की बास्केट होती है उसमें सांप रखकर हम गांव, अलग-अलग गांव में घूमते थे। Whenever we stop in a village a crowd would gather around us. जब भी हम किसी गांव में रुकते थे तो बहुत सारे लोग भीड़ जमा इकट्ठा हो जाया करती थी। We would, we would then take our snakes from the basket. फिर हम अपने जो सांप है उसको हम क्या करते थे, बास्केट से, टोकरी से बाहर निकालते थे। Even after the show people would stay on. जब शो ख़त्म हो जाता था वो क्या करते थे, सांप का खेल दिखाते थे। जब सांप का खेल ख़त्म हो जाता था तो भी लोग वहीं पे रुका रह, रुके रहते थे। They knew that in, in our tin box there were many types of medicine for them. क्योंकि और साथ में हम क्या रखते थे, एक टिन का बॉक्स रखते थे, यानी कि एक डब्बा भी रखते थे लोहे का, और उसमें क्या होता था, बहुत सारी दवाइयाँ रखते थे। We made these medicine from plants collected from the forest. वे दवाइयाँ हम कहाँ से बनाते थे, वे दवाइयाँ हम जंगल से, बहुत सारे पेड़ पौधों से वो दवाइयाँ हम बनाते थे। I had learn that I had learn all this from my fam grandfather. ये सब चीज़ें मैंने अपने दादाजी से सीखी। I felt nice that I could help people with my medicine even if doctor and hospital were far off. ये मुझे तब मुझे बहुत अच्छा लगता था जब मैं अपनी दवाइयों से लोगों की मदद करता था, क्योंकि हॉस्पिटल थे जो और डॉक्टर थे वो बहुत दूर होते थे गांव से। इन रिटर्न, बदले में, people would give us some money और फूड ग्रेन्स। बदले में जब हम खेल दिखाते या दवाइयाँ देते थे, लोग बदले में हमें क्या देते थे, कुछ पैसे दे देते थे और कुछ क्या होते थे, अनाज दे देते खाने के लिए। In this way we could manage our life. इस तरह से हम अपना जीवन चलाते थे, ठीक है। Sometimes I was called the place where some someone had been bitten by a snake. कई बार तो ऐसा होता था लोग मुझे वहाँ बुलाते जिथे बुलाते थे जहाँ पे किसी को सांप ने काट लिया होता था। From the marks of the bite I try to find out which snake had bitten the person. फिर क्या करते थे, जब मैं देखता था जहाँ पे सांप ने काटा है, मैं उसके निशान को देखता था और ये जानने की कोशिश करता था कि इस को कि कौन से सांप ने काटा है, ठीक है। फिर क्या करते, I would give him a medicine for that. पहले ये पहचान करते थे कि कौन से सांप ने काटा है, फिर उसकी हम उसको दवाई दे देते थे, ठीक है। But I have not always been on the time to help. As you know some snake bites can even cause death on the spot. जैसा कि आपको पता है कुछ जो सांप होते हैं वो तो इतने जहरीले होते हैं कि काटते ही इंसान की मौत हो जाती है। But most of the snakes are not poisonous. लेकिन ज़्यादातर सांप क्या होते हैं, जहरीले नहीं होते हैं, ठीक है।
When some farmer, sometimes when some farmers would come running for help shouting snake snake snake, I would catch the snake. कई बार क्या होता था, जो किसान होते हैं वो चिल्लाते जाते भागते आते, सांप सांप करके चिल्लाते भागते, और मैं वहाँ पे सांप पकड़ने के लिए चला जाता था, ठीक है। After all catching the snake was something I had been doing since my childhood. ये सांप पकड़ने का काम मैं अपने छोटे से यानी कि अपने बचपन से करता आ रहा हूँ। ये सब कहानी कौन सुना रहा है? उसके दादाजी सुना रहे हैं ये कहानी, ठीक है। On those were the good days, वो दिन भी क्या दिन थे। आपने सुना होगा ना जब बड़े बूढ़े कहते हैं वो हमारे ज़माने में ऐसा होता था, वो दिन भी क्या दिन थे, तो ये भी ऐसे ही कह रहा है, वो दिन भी क्या दिन थे। We could help a lot of people in many ways, हम लोगों की बहुत तरह से मदद करते थे। वी आल्सो एंटरटेनमेंट दैट, हम उनको खेल तमाशे दिखाते थे। It was not likely today when everyone watch TV for entertainment. आज की तरह नहीं होता था, पहले टीवी नहीं होता था, आज लोग टीवी देखते हैं और उसमें खेल तमाशे देखते हैं। व्हेन आई ग्रू ओल्डर, जब मैं बड़ा हुआ, my father taught me how to remove their poisonous teeth. जब मैं बड़ा हुआ तो मेरे जो पिताजी थे उन्होंने बताया कि जो सांप के जहरीले दांत होते हैं, पॉइजनस टीथ से जहरीले दांत, फैंग्स बोलते हैं जिनको, उनको कैसे तोड़ा जाता है। He also taught me how to close the tube of the poison, poison in the snake's mouth. ये कह रहा है उन्होंने मुझे ये भी बताया कि जो जहर की नली होती है सांप के मुंह में उसको कैसे बंद किया जाता है, ठीक है। अब ये कह रहा है ये कुछ आपको सोचना है और बताना है। Have you ever seen anyone playing a been where, ये पूछ रहा है आपने कभी किसी को बीन बजाते हुए देखा है, देखा है तो कहाँ देखा है, तो आप बता सकते हो yes I have seen a person playing been in fair, मेले वगैरह में आपने देखा होगा, ठीक है। फिर ये कह रहा है have you ever seen a snake where, क्या आपने कहीं सांप देखा है, तो आप देख कह सकते हो yes I have seen a snake in fair with, आप, आप बता सकते हो किसके साथ देखा था, ठीक है। जैसे I saw snake in fields, खेतों में देखा था जैसे, ठीक है। अभी आगे आते हैं। Have you scared by it, क्या आपको इससे डर लगा, वाई, क्यों, यस यस आपको डर लगा होगा, ज़रूर लगता है सांप को देख के सबको लगता है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो yes I scared by it. आप पूछता हो वाई, क्यों डर लगा, तो आप बता सकते हो because I know snakes are poisonous and they can bite anyone, ठीक है। Do you think all snake are poisonous, अभी आपने पढ़ा था इस चैप्टर में कि सभी सांप पॉइजनस नहीं होते, तो आप लिख सकते हैं no all the snakes are not poisonous. फिर ये कह रहा है in chapter 1 you read that snake do not have ears. ये कह रहा है आपने चैप्टर 1 में पढ़ा था कि स्नेक होता है उसके कान नहीं होते, ठीक है। कैन ए स्नेक हियर ये the been, does it dance when the been moves, what do you think. ये कह रहा है कि जब कान ही नहीं होते तो सुनता कैसे है।
ठीक है, तो वो बीन कैसे सुनता है? तो आपको क्या लगता है वो बीन सुन के नाचता है या बीन को देख के नाचता है? तो आप बता सकते हो कि वही वो सुन नहीं सकता, वो सिर्फ बीन को देख के उसके बीन के साथ डांस करता है। ठीक है, अभी इसमें और देख लेते हैं एक बार, थोड़ा सा और रहता है ये भी, ये देख लेते हैं। What can we do. Aryanath your father use to, फिर उसके दादाजी बोलते हैं Aryanath your father use to travel with me since he was a young child. Aryanath तुम्हारे पिताजी मेरे साथ जगह जगह जाया करते थे जब वो छोटे बच्चे थे तब से। He learn to play the been without being taught, उन्होंने बीन बजाना अपने आप से ही सीख लिया था बिना किसी के बताए। These days it is difficult, अब के दिनों में ये बहुत मुश्किल काम है। Now the government has made a law that no one catch the wild animals and kept them. ये कह रहा है कि गवर्नमेंट ने अभी रूल बना दिया है ये कि कोई भी जो जंगली जानवर हैं उनको पकड़ के नहीं रखेगा। ठीक है, some people kill the animal and sell their skin at high prices. कुछ लोग क्या होते हैं, जानवरों को पकड़ के और उनको मार देते हैं और फिर उनकी स्किन यानी कि खाल को बेच देते हैं बहुत ही महंगे दामों में। ठीक है, so they are made a law against this, इसलिए सरकार ने क्या किया, इनके खिलाफ एक सख्त कानून बना दिया। Now with this law, अब इस कानून के तहत how will we earn our livelihood, तो इस कानून के तहत अब हम अपनी आजीविका, अपना जीवन कैसे चलाएं। We people have never killed snake, हम लोगों ने सांपों को कभी नहीं मारा। एंड सोल्ड देयर स्किन, और ना ही कभी हमने सांप को मारकर उसकी चमड़ी स्किन बेची। ठीक है, people say that we keep the snake in a bad condition, ये कह रहा है कि लोग कहते हैं कि हम सांप को बुरी तरीके से, बुरी कंडीशन में, बुरे हालात में रखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक है, इफ़ वी वांटेड, अगर हम चाहते तो we do not, we too could have earned a lot of money by killing snake, अगर ऐसा होता तो हम सांपों को मारकर बहुत सा पैसा कमा लेते और उनकी स्किन जो होती है खाल को बेच देते। But we would never do that, लेकिन हमने कभी ऐसा नहीं किया। Snake our, snake are our treasure, नाग जो होते हैं, सांप जो होते हैं वो हमारा खजाना होते हैं। They would pass on from one generation to another, ये क्या होते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे जाते रहते हैं, जैसे दादा, दादा के फिर बेटे, फिर पोते, ऐसे चलते रहते हैं। ठीक है, we even gift snake to our daughters when they got married, हम अपनी बेटियों को भी दहेज में क्या करते थे, सांप देते थे। ठीक है, शादियों में। इन आवर कालीबेला डांस, ये हमारा काली, कालीबेला डांस में we also have movement similar to the dance of snake. Kalibela dance कैसा होता है, जैसा, जैसे का, जैसा डांस नाग करते हैं, यानी कि आपने सुना होगा नागिन डांस, ये वही डांस है नागिन डांस।
ठीक है। Aryanath, you will have to make a different life for yourself. Aryanath, तुम्हें अपने लिए कुछ और चुनना होगा जीवन में, क्योंकि ये क्या है, अब ये काम नहीं चलता। You have got your father's gift of playing the been. आप अब तुम्हारे पिताजी से तुम्हें ये उपहार तो मिल गया कि तुम्हें बीन बजानी आ गई। You and your cousins can form a been party and entertain people. तुम और तुम्हारे दोस्त एक पार्टी में जाके लोगों को एंटरटेन कर सकते हो, यानी कि बीन बजाकर, ठीक है। But we do not waste this knowledge about snake you है you got from your elders. लेकिन जो ज्ञान तुम्हें सांपों के बारे में तुम्हारे पूर्वजों से मिला है उसको खराब नहीं होने देना है, ठीक है। Share your knowledge about the snake with childrens. अब जो तुम्हें नॉलेज है, जो तुम्हें ज्ञान है सांपों के बारे में, जो चीज़ें पचा पता है, उसको तुम दूसरे लोगों तक पहुंचाओ, दूसरे लोगों को बताओ उसको। किन किन को बताओ? The children who live in towns and city, जो बच्चे गांव और शहरों में रहते हैं, ठीक है। टेल देम, उन्हें बताओ, that they should not be scared of snake, कि उन्हें जो सांप है उनसे डरना नहीं चाहिए। Help them recognise poisonous snake, उनको तुम ये पहचानना सिखाओ कि कौन सा सांप जहरीला होता है, कौन सा जहरीला नहीं होता है। Tell them how snakes are friend of the farmer, उनको ये बताओ कि किसानों की कैसे मदद करते हैं सांप। They eat the rats in the field, वो खेतों में जो चूहे होते हैं उनको खा जाते हैं। Otherwise rat would eat the crop, other वरना चूहे क्या है, सारी फसलों को खा जाएंगे। Now you tell your tell our story, तो अपनी कहानी बताओ। Also make a new story of your life, अपने जीवन में भी तुम एक कहानी बनाओ। And tell your grand children, और अपने फिर तुम भी अपने पोते होते हैं जो ग्रैंड चिल्ड्रन होते हैं उनको बताना, ठीक है। ये देखो आप देख सकते हो काली बेला डांस की, ऐसे काली बेला डांस करते हैं नाग नागिन की तरह, ठीक है। ये देखो ये बजा रहे हैं यहाँ पे, बीन बजा रहे हैं। ये देखो काली बेला डांस में क्या क्या चीज़ें होती है बजाने के लिए, बीन बजाई जाती है, तुम्बा बजाया जाता है, कंजीरी बजाई जाती है और ढोल बजाया जाता है, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब चीज़ें बजाते हैं। फिर अभी आगे क्या रहा है क्वेश्चंस, ये कह रहा है have you ever seen animals being used for entertainment of people, क्या आपने कभी लोगों को खेल तमाशा दिखाने के लिए जानवरों को देखा है? हाँ आपने देखा है, सर्कस में देखा होगा या किसी रोड पे आपने चलते हुए हाथी को देखा होगा, देखा है ना, ऐसा ही है। तो ये पूछ रहा है when and where did you see this, कब और कहाँ देखा आपने, तो आप लिख सकते हो we saw in circus और we saw on road, हम देख ऐसे, ठीक है। Which animals show did you see, कौन से जानवर का खेल आपने देखा है, तो आप लिख सकते हो in circus we saw monkey play, जैसे आपने बंदर का खेल देखा होगा, हाथी का खेल देखा होगा, तो आप वहाँ पे ये लिख सकते हैं, ठीक है।
फिर आगे कह रहा है how did people behave with animals in the show, जो शो में होता है, जो इंसान होते हैं वो उनके साथ कैसा बर्ताव करते हैं, तो आप लिख सकते हो they behave very politely with animals, ठीक है। Was anyone teasing the animal and how, ये कह रहा है कि क्या कोई जानवरों को चिढ़ाता है तो कैसे चिढ़ाता है, तो आप लिख सकते हो some childrens tease the animals, चिढ़ा चिढ़ाते हैं कहाँ पे, जू में आपने देखा होगा चिड़ियाघर में कुछ बच्चे होते हैं जानवरों को चिढ़ाते हैं, जैसे बंदर के सामने खुजली करके चिढ़ाते हैं, कोई उछलने लग जाता है, ऐसे बच्चे जीभ निकालने लग जाते हैं, ऐसे चिढ़ाते हैं, ठीक है। What kind of question come to your mind after seeing that animal show, तो आपके दिमाग में क्या ख्याल आता है जब आप जानवरों का शो देखते हो, तो आप लिख सकते हो दे, आप लिख सकते हो एनिमल्स नीड्स देयर फ्रीडम, जानवरों को खुले में रहने की आज़ादी होनी चाहिए, ठीक है, ऐसी बातें लिख सकते हो। जैसे जानवरों को मारा भी जाता है, वहाँ पीटा भी जाता है, ठीक है। आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, ठीक है। ये देखो नीचे लिखा है डू यू नो, क्या आपको पता है, one of many kinds of snake would snake found in our country, हमारे जो देश में बहुत सारे प्रकार के जो सांप पाए जाते हैं, ठीक है। Only four type of snake are poisonous, केवल चार, चार तरह के जो सांप होते हैं वो जहरीले होते हैं। उनके नाम क्या क्या है, दे आर कोबरा, कोबरा तो आपने सुना ही होगा, डिस्कवरी पे भी देखा होगा आपने। एक कॉमन क्रेट होता है, एक रसल वाइपर होता है, एक सॉ स्केल्ड वाइपर होता है, ठीक है। ये सांप होते हैं जो कि जहरीले होते हैं। Snake has two hollow teeth, एक सांप होता है उसके दो क्या होते हैं, दो खोखले दांत होते हैं। व्हेन इट बाइट्स, जब ये काटता है, the poison enters the person's body, ये क्या करते हैं, जो आदमी होता है उसके शरीर में, बॉडी में चला जाता है थ्रू द फैंग्स। फैंग्स क्या होते हैं, इसके दांत होते हैं उनसे, ठीक है। There is a medicine for snake bite, सांप की काटने, काटे जाने पर की एक दवाई है। The medicine is made from the snake poison, जो दवाई होती है वो भी सांप के जहर से ही बनाई जाती है। And is available in all, all government hospital, जो कि सभी सरकारी अस्पतालों में पाई जाती है। ये देखो, ये डुबोइया सांप है, ये कोबरा सांप है, ये क्राइट सांप है, ये अफाई सांप है। देखो इनके ये लिख रखे हैं नाम, ठीक है। ये चारों जहरीले होते हैं, तो इनसे बच के रहो, ठीक है। तो आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया, ठीक है। ओके दोस्तों, बाय।